बजट में जॉब देने वाली स्कीम को जारी रख सकती है सरकार 10 लाख लोगों को मिलेगी नौकरी आप दीख रहे हैं दखबरदार न्यूस ये न्यूस चैनल नहीं आपकी आवाज है आवाज ऐसी जिसे ना कोई दबा सकता है ना जुका सकता है हम करते हैं सब को खबरदार पिछले चुनाव की तरह इस बारवी सरकार आम जनता कुसी देला पहुचाने वाले योजनाओं को शुरू कर सकती है बात जब रोजगार की होती है तो भारत सरकार द्वारा शुरू की गई आत्मनेरबर भारत रोजगार योजना पर आकर टिक जाती है आईए उस योजना के बारे में जानते हैं सरकार का फोकस रोजगार पैदा करने वाली योजनाओं पर हो सकता है इस बार सरकार पूर्ण बजट पेश करेगी क्योंकि लोग सबाग के चुनाव होने हैं पिछले चुनाव की तरह इस बार भी सरकार आम चंता को सीधा लाप पहुंचाने वाले योजनाव को शुरू कर सकती है बात जब रोजगार की होती है तो भारत सरकार द्वारा शुरू की गई आत्म निर्बर भारत रोजगार योजना पर आकर ठिक जाती है किंद्र सरकार ने लॉकडाउन के दोरान नौकरियों को बड़ावाद देने के लिए इस योजना की शुरुआत की है इस योजना के अंतरगत EPFO यानी Employee Provident Fund Organization के मात्यम से करमचारियों को 24 प्रतिशत की वेतन सबसेडी प्रादान की जाएगी इसका लक्षय है कि दो वर्षों में 10 लाख नौकरियां पैदा की जाएं सरकार ने इस योजना के लिए लगबख 6000 करोज रुपे का बजट निर्धारित किया है इसके तहट अब तक लगबख 5 लाख से अधिक कंपनियां पंजीकरत हो चुकी है इन कंपनियों के माध्यम से कर्मचारियों को लगबख 10 लाख नौकरिये प्रदान करने का लक्षय है या योजना लोगों को रोजगार के अफसर प्रदान करके उनकी आर्थिक इस्तिती को मजबूत करने का प्रयास कर रही है विशिशकर लोगडाउन के पश्चात या स्वाभाविक रूप से आत्मिनिरवर भारत अभ्यान के साथ मिलकर देश को आर्थिक संकट के मात्यम से बाहर निकालने की कोशिश कर रही है अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अपने सपनों का घर बना रहे हैं एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशन्स आपके लिए तैयार है मजबूत सिविल इंजिनियरिंग से लेकर आकरशक वास्तु कला और विशशग्य वास्तु परामर्ज तक हम आपके सपने को साकार करते हैं वास्तु कला वास्तु और हुनर इतने बढ़ियां दिये गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं प्लीज विजिट ता मांटेन केफे एंड बेकरी फॉर फास्ट खूड नियरबाइ सुहागी बाइपास